Hello good morning viewers, welcome to back my channel. आज मैं लेकर आई हूँ ना ऐसे कमाल के जुगाड़ जो आपकी लाइफ को चेंज कर देने वाले हैं। आज से पहले आपने शायद ही ये टिप देखे होंगे, तो वीडियो बहुत ही यूज़फुल है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आ ही गए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूज़फुल वीडियो। तो पहला यूज़फुल टिप है, हर घर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला है। तो हमारे घर में ना कुछ इस तरीके की एक्सपायरी दवाई रखी होती है, ज़्यादातर हम इन्हें डस्टबिन में फेंक देते हैं। जब ये कचरे में जाती है तो ये वहाँ भी पड़ी ही रहती है, ज़्यादातर इसका यूज़ आता नहीं है। तो इन दवाइयों का हम यूज़ ले सकते हैं। जो एक्सपायर दवा हो चुकी है उसे फेंकिएगा नहीं, एक बार मेरी तरीके से यूज़ करके देखिएगा, अगली बार से आप एक्सपायरी दवाइयों को फेंकना भूल जाएंगे। तो यहाँ जितनी बॉटल्स लिए ये सारे सिरप्स हैं, आप टैबलेट भी ले सकते हैं जो भी एक्सपायर हो जाता है, उन टैबलेट और दवाइयों के बारे में मैं आपको बता रही हूँ। हमारे किचन का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है किचन सिंक, और इसको आप कितना भी क्लीन कर लीजिए इसमें से एक बैड स्मेल और कॉकरोच कीड़े निकलते ही रहते हैं। तो इसमें से ये सब बाहर ना आए और किसी तरह की भी बैड स्मेल को ख़त्म करने के लिए आप इस एक्सपायरी दवाइयों का यूज़ कर सकते हैं। इनका जो स्मेल होता है, एक तो वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है जिसकी वजह से किसी भी तरीके का कीड़ा बाहर नहीं आएगा। और ध्यान रखिएगा, पानी हमने बाद में चालू नहीं करना है। हो सके तो इस काम को आप रात में कीजिएगा जब आपके बर्तन क्लीन हो जाते हैं। उसके बाद में आप किचन सिंक में इन बोटल्स का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि इन दवाइयों का यूज़ कर सकते हैं। आप इनका यूज़ बाथरूम में भी कर सकते हैं। और अगला ही यूज़फुल हैक है मेरा, या टिप बोल सकते हैं हम लेडीज़ों के लिए। तो हम लेडीज़ों की आदत क्या होती है, जब हम घर क्लीन कर रहे होते हैं तो हमारे हाथ में ये रबड़ आते हैं। इन रबड़ को हम ज़्यादातर हाथ में डाल लेते हैं, जैसे कि मैं डाल लेती हूँ। और ये आदत एक तो अच्छी नहीं होती है, इससे ब्लड सर्कुलेशन रुकता ही है, पर क्या करें, जल्दीबाजी में हम लोग ऐसा कर ही लेते हैं। तो आप एक टिप का यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि मैं क्या करती हूँ, जब मुझे मिलता है रबड़ कोई सा भी तो मैं इस तरीके से सेफ्टी पिन में डाल लेती हूँ और एक सेफ्टी पिन हमेशा अपने पास रखती हूँ। इससे क्या होता है कि हाथों में ब्लड सर्कुलेशन की जो प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाती है, यानी बार बार हम रबड़ अगर हाथ में डालते हैं तो प्रॉब्लम होती है। तो इस तरीके से एक सेफ्टी पिन हमेशा अपने साथ में रखें। और जब भी आपको इस तरीके रबड़ घर में क्लीनिंग करते वक्त या कुछ भी आप काम कर रहे हैं और आपको रबड़ मिलता है तो होता ही है, हम लेडीज़ों की आदत होती है, कभी हमने रबड़ यूज़ किया कहीं रख दिया तो हमें टाइम पे नहीं मिलता है, तो आप ये सेफ्टी पिन वाला हैक यूज़ कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक के लिए। तो हम किचन में ज़्यादातर क्या करते हैं, सफाई का काम करते हैं, यानी कि हमें साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा पसंद होती है। हम जितना काम करते हैं उससे कहीं गुना ज़्यादा तो हम सफाई करते हैं। पर क्या होता है, जब किचन डस्टर को हम बारिश के सीज़न में बार बार यूज़ करते हैं सफाई के लिए, तो इन्हें सुखाना भी एक सिरदर्द हो जाता है। तो इसके लिए आप एक ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी हम रोटी बना लेते हैं उसके बाद में जो तवा होता है ये एकदम से ठंडा नहीं होता है, काफ़ी टाइम लेता है, तो आप इस तवे का यूज़ कर सकते हैं। तो हमें तवे का यूज़ करना है तवे के उल्टी तरफ से, जहाँ पे हम रोटी पकाते हैं या पराठा पकाते हैं उस हिस्से का यूज़ नहीं करना है, हमने तवे को उल्टा कर लेना है। उसके बाद में इस किचन डस्टर को आपने इस पर डाल देना है। यहाँ पर आपको दो फायदे होने वाले हैं, तवा जो बेवजह ही ठंडा हो रहा था उसका भी यूज़ हो गया है, और दूसरा इस किचन डस्टर में किसी भी तरीके का अगर बैक्टीरिया पनप रहा है ना तो वो इस तवे की गर्माहट से हमेशा के लिए मर जाने वाला है।
आप इस यूज़फुल टिप को बारिश के सीज़न में, ठंड के सीज़न में या गर्मी के सीज़न में हर वक्त यूज़ कर सकते हैं, जब भी आपका तवा खाना बनाने के बाद ठंडे होने के लिए आप रखते हैं। अगला यूज़फुल टिप आपकी लाइफ को चेंज कर देने वाला है। ये यूज़फुल टिप मैं दो ग्लास के साथ आपको करके बताने वाली हूँ। देखकर आप खुद हैरान हो जाएँगे कि क्या हमें ये टेस्ट आज से पहले आपने किया है या नहीं किया है, कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक गिलास में लिया है गर्म पानी, कुनकुना गर्म पानी लिया है और उसके बाद में ये जो चाय पत्ती है ये इसमें मैं डालकर आपको दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ मैं जो चाय पत्ती लेकर आई हूँ, इस चाय पत्ती को टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। कितनी ही बार ऐसा होता है कि हमारी चाय पत्ती की वजह से हमारी चाय ख़राब हो जाती है और हमें लगता है कि शायद हमारी चाय बनाने के तरीके में कहीं गलती हो गई है, पर इस टेस्ट को ना आप ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। तो यहाँ दूसरे ग्लास में लिया है मैंने ठंडा पानी, ये बिल्कुल गर्म पानी नहीं है, ठंडा पानी लिया है। और यहाँ पर मेरे पास एक और चाय पत्ती है जो स्पेशली मैं लेकर आई, इसमें अदरक और इलायची का पाउडर मिक्स था, तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा कि बार बार का शायद मेरा झंझट ख़त्म हो जाएगा, इसलिए मैं इस चाय पत्ती को तो ले आई हूँ। पर इसका टेस्ट भी करना बहुत ज़रूरी है कि ये चाय पत्ती ठीक है भी या नहीं है। तो मैंने यहाँ चाय पत्ती डाला, बस कुछ सेकंड इसको हिलाया और जो देखा मैं खुद देख के हैरान हो गई कि चाय पत्ती का कलर इतने ज़्यादा बदल गया है। चाय पत्ती का कलर बदला है, इसका मतलब इसमें फूड कलर मिलाए गए हैं, केमिकल मिलाए गए हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत नुकसानदेह है। घर में बहुत बार चाय तीन तीन चार चार बार बनती है और सुबह हमें उठते ही चाय चाहिए होता है। तो चाय पत्ती का टेस्ट ज़रूर करना चाहिए कि हम जो चाय पत्ती ले रहे हैं हमारे डेली लाइफ में वो ठीक है भी या नहीं। तो जिस चाय पत्ती का कलर बहुत ज़्यादा निकलता है उस चाय पत्ती को कृपया यूज़ ना करें। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक के लिए। तो किचन में हम कितना भी सावधानी रखें पर ये जो दूध होता है ना ये उफन के बाहर आ ही जाता है। तो इसके लिए हम ऐसा क्या ट्रिक यूज़ करें ये जो हमारा दूध है इसका भी हम यूज़ कर सकें और जो हमारा गैस स्टोव है और जो गैस प्लेटफॉर्म है वो गंदा ना हो। तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं इस प्लेट का। तो जब भी आप दूध बॉईल करते हैं तो इस प्लेट को आप एक बार ज़रूर यहाँ पर लगा दीजिएगा। इससे क्या होगा, गलती से ही सही अगर दूध उफनता है, जैसे कि मेरे साथ हो ही जाता है ये, हम किचन में हज़ारों काम करते हैं तो ऐसे इंसिडेंट तो होते ही रहते हैं। तो आप इस प्लेट को अगर रखते हैं तो आप देखेंगे इस दूध का आप यूज़ कर सकते हैं और ये दूध वापस आपके चाय बनाने में काम आ सकता है। मैंने यहाँ दूध उबालने से पहले गैस स्टोव को बहुत अच्छे से क्लीन किया था, तो इसमें गैस के ऊपर जो दूध आया है उस दूध का भी मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो जब भी आप दूध बॉईल करें और इस तरीके का अगर होता है आपके साथ तो ये वाला ट्रिक ना ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, आपके बहुत सारे पैसे भी बचेंगे और जो किचन काउंटर है वो ज़्यादा गंदा नहीं होगा। तो ये वाला यूज़फुल ट्रिक आपने यूज़ करना है जब आप दाल बॉईल करते हैं, दूध बॉईल करते हैं, ये दोनों ही तरीके में आपके काम आएगा। बारिश का सीज़न किसे पसंद नहीं होता है, पर बारिश का सीज़न अपने साथ बहुत सारी प्रॉब्लम भी लेकर आता है, जैसे कि मेरे साथ हुआ है। तो यहाँ मैंने एक डिब्बा काटा और उसमें कुछ इस तरीके से प्लांट लगा दिया। प्रॉब्लम तब होती है जब इसका पानी बाहर नहीं आ रहा है। अब इस पानी को हम बाहर कैसे निकालें बिना इस गमले को पलटे, तो मैं एक तरीका आपको बताऊँगी जिससे आपको इस गमले को पलटना भी नहीं होगा और इसका जितना पानी है ना ये बाहर आ जाएगा और हम डिब्बे में किसी तरीके का कट भी नहीं लगाने वाले हैं। देख सकते हैं पानी बहुत ज़्यादा है, अगर ये भरा रहेगा तो एक तो इसमें मच्छर आएंगे, दूसरा, इसमें जो ये प्लांट लगा है ये बहुत जल्दी सल गड़ के ख़त्म हो जाने वाला है। तो यहाँ मैं जो ट्रिक बताने वाली हूँ वो हर घर में और बिल्कुल फ्री वाला जुगाड़ है। तो किसी भी तरीके का आप कपड़ा ले लीजिए। तो ये वेस्ट पड़ा हुआ कपड़ा है, इसका मैंने यूज़ किया है। आप यहाँ पर डोरी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इस तरीके से आपने जो गमला है या आपके पास इस तरह का पोट है तो उसमें लगा देना है। उसके बाद आप देखेंगे पाँच मिनट बाद देखिए इसमें जितना पानी है वो खुद ये कपड़ा बाहर निकाल देने वाला है। तो देखिए टपक टपक के कितना सारा पानी आया है, लगभग दो गिलास के आसपास इसमें से मैंने पानी बाहर निकाला है। और मैंने ये जो गमला है इसको मैंने हाथ तक नहीं लगाया है, बस इसमें कपड़ा डाल दिया है और जितना पानी है वो सारा बाहर आ गया है। तो बारिश के सीज़न में अगर आपके गमलों में भी इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है और अभी आपके पास टाइम नहीं है कि गमले को खोलें और उसको ठीक करें, तो आप ये कपड़े वाला ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। आप किसी तरीके का डोरी और धागे का भी यूज़ कर सकते हैं इस पानी को बाहर निकालने के लिए। तो मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा और जितना पानी है ना वो बहुत जल्दी से बाहर आ गया और बार बार आपको यहाँ पर पानी को लेके झंझट नहीं करने की ज़रूरत है। आप परमानेंट भी इस कपड़े को इसमें डाल सकते हैं पूरी बारिश के सीज़न के लिए, क्योंकि पानी एक ऐसा है जो बारिश के सीज़न में गिरता ही रहता है और प्लांट अगर इस तरीके से किसी गमले में लगे हों तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये वाला यूज़फुल ट्रिक आपको कैसा लगा है कमेंट ज़रूर कीजिएगा।